दोस्तों, भारत में बैंकों को चूना लगाकर विदेश भाग जाना कोई नई बात नहीं है। इसका जीता जागता उदाहरण हमारे सामने है विजय माल्या और नीरव मोदी। ये दोनों ही हजारों करोड़ रुपए लेकर विदेशों में आज मौज कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों, आज जिस घोटाले के बारे में हम बात करेंगे वो विजय माल्या और नीरव मोदी के घोटाले से काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। दोस्तों, ये घोटाला है Bhushan Steel घोटाला। Bhushan Steel के मालिक neeraj singhal ने लगभग 56000 करोड़ रुपए का घोटाला किया है। तो दोस्तों, ये घोटाला कैसे किया, कब किया, जानेंगे सब कुछ आज की इस video में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ video को लाइक और शेयर भी जरूर करें। दोस्तों, Bhushan Steel लिमिटेड की शुरुआत हुई थी साल उन्नीस सौ सतासी में और इसको शुरू किया था बृजभूषण सिंघल ने। बृजभूषण सिंघल अपनी कंपनी को देश की सबसे बड़ी स्टील कंपनी बनाना चाहते थे, इसीलिए इन्होंने साल 2003 में उड़ीसा में एक नया प्लांट लगाया, जहां पर ये दरवाज़ों के हैंडल और हैंडलूम जैसी चीज़ें बनाने लगे। और बृजभूषण अपनी Bhushan Steel लिमिटेड को काफ़ी अच्छे से चला भी रहे थे और अच्छे खासा प्रॉफिटेबल बिजनेस भी बना रहे थे। लेकिन फिर उन्होंने अपनी Bhushan Steel लिमिटेड की कमान अपने बेटे neeraj singhal के हाथों में सौंप दी और जहां से neeraj singhal के हाथों में इस कंपनी की कमान जाने के बाद Bhushan Steel का ग्राफ धीरे धीरे डाउन होता चला गया, क्योंकि neeraj singhal कभी भी Bhushan Steel लिमिटेड को इतने सीरियसली नहीं लेते थे। वो अपनी फिजूल खर्ची पार्टियों में या शॉपिंग करना, इन सब चीज़ों में ही लगे रहते थे। उनका कभी भी फोकस ये नहीं था कि हम अपने प्रोडक्ट को कैसे बड़ा बनाएंगे या अपनी प्रोडक्शन को कैसे ज़्यादा बनाएं या कॉस्ट कम की जाए, इन सब चीज़ों को ये कभी सोचते ही नहीं थे। इसीलिए फिर Bhushan Steel धीरे धीरे लॉस में जाने लगी और जब कंपनी लगातार लॉस में जाने लगी फिर सिलसिला शुरू हुआ लोन लेने का। फिर neeraj singhal ने जे एस डब्ल्यू स्टील्स और हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड के साथ कारोबार करने के नाम पर बैंकों से कई हजारों करोड़ों रुपए का लोन लिया। लेकिन उस लोन को लेकर उन्होंने अपने बिजनेस में नहीं लगाया, बल्कि उन्होंने अपने पर्सनल खर्चे में उन सारे पैसों को खर्च किया। वहाँ पर उन्होंने महंगी महंगी गाड़ियाँ ली, अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी बनाई, उस पैसों का अपने ऊपर ही खर्च किया, ना कि उसको अपने कारोबार में लगाया। और जब neeraj singhal Bhushan Steel की जिम्मेदारी संभाल रहे थे, इन्होंने कई सारी सेल कंपनियां बनाकर उन कंपनियों के नाम पर हजारों करोड़ों रुपए का लोन लिया और एक कंपनी से दूसरी कंपनी में पैसा ट्रांसफ़र कर कर मल्टीपल एंट्रीज दिखाकर उस पैसे को बिजनेस में लगाने के बजाय अपने पर्सनल यूज में खर्च किया और उनसे महंगी महंगी गाड़ियाँ, शॉपिंग करना, अपनी खुद की पर्सनल प्रॉपर्टी बनाना, इस तरह के अपने निजी खर्चे में सारे पैसे को यूज कर लिया। और ऐसे ही ये लोन पर लोन लेने का सिलसिला लगातार चलता रहा। फिर इन्होंने कंपनी के लिए नई मशीनरी और नए प्लांट लगाने के नाम पर हजारों करोड़ों रुपए का लोन लिया और उस लोन के पैसे से भी इन्होंने कोई बिजनेस में लगाने के बजाय उनको भी अपने पर्सनल खर्चे पर ही खर्च किया। और इसमें पंजाब नेशनल बैंक और इलाहाबाद बैंक से लगभग 1700 करोड़ रुपए का लोन लिया गया। इस लोन को चुकाना तो दूर, इस लोन पर और दोबारा से लोन पर लोन लेते रहे। और ये वही सरकारी बैंक हैं जो अगर आम आदमी एक गाड़ी के लिए भी लोन लेने जाता है तो उसको बड़ी मुश्किल से मिलता है, काफ़ी उसको कागजी कार्रवाई करनी पड़ती है। और अगर लोन मिल भी जाता है और गलती से उसकी एक या दो किस्त मिस हो जाती है तो उसकी गाड़ी तक को बैंक वापस खींच लेते हैं। और ये वही बैंक हैं जो लगातार इनको डिफ़ॉल्ट होने के बाद भी लोन पर लोन दिए जा रहे थे। और ये खेल पूरा साल 2007 से लेकर 2014 तक चलता रहा। और इसमें बड़े-बड़े सरकारी bank, state bank, Punjab national bank, Allahabad bank, जितने भी देश के बड़े बड़े सरकारी बैंक हैं, उन सभी ने इनको मोटा लोन दिया और जब लोन ये नहीं दे पाए तो फिर बैंकों ने इनको एनपीए में डाल दिया। और neeraj singhal का इतना कर्जा लेने के बाद भी कंपनी में कोई इन्वेस्टमेंट ना करना कंपनी को भारी पड़ा और bhushan steel पूरी तरह से दिवालिया हो गई। और साल 2018 में टाटा स्टील ने bhushan steel को लगभग 35,200 करोड़ रुपए में खरीद लिया। और टाटा स्टील ने bhushan steel को खरीदकर सबसे पहले इसकी उत्पादन क्षमता को बढ़ाया, जहां पर ये कम प्रोडक्ट बना रही थी, इसके प्रोडक्शन क्षमता को काफ़ी बढ़ाया और इसमें जो भी खामियां थी उन खामियों को दूर किया, प्रोडक्शन लाइन को ठीक किया, इसकी सप्लाई चेन को ठीक किया, इसमें जो कहीं भी इनको कमी दिखी उस कमियों को ठीक कर कर इसको फिर से घाटे से निकालकर दो साल में ही प्रॉफिटेबल कंपनी के रूप में खड़ा कर दिया। और फिर जब बैंकों ने neeraj singhal को एनपीए घोषित किया तभी से फिर उनकी इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई। ईडी ने पूरी जांच की और जांच में पाया कि जो पूरा जो neeraj singhal ने ये scam किया था ये लगभग 56,000 करोड़ रुपए से भी अधिक का था। हालांकि देश में अभी तक सबसे बड़ा फ्रॉड विजय माल्या और नीरव मोदी का ही माना जाता था, लेकिन जब ईडी ने पूरे मामले की जांच की तो ये देश का सबसे बड़े फ्रॉड में से एक निकला। इसीलिए अभी कुछ ही दिन पहले ही neeraj singhal की गिरफ्तारी हुई है और उनको ईडी ने जेल में भेज दिया है। तो दोस्तों आज की इस video में इतना ही। video कैसी लगी कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें और video को यहाँ तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।